Hey guys, very good morning. कैसे हैं आप लोग? होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, आप अपने कामों में व्यस्त भी होंगे। और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी एक फेशियल किट जिसका मैं review करूंगी। और ये जो फेशियल किट है आप पर्सनल केयर के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हो। बहुत ही मज़े वाली ये फेशियल किट है। और ये जो फेशियल किट है ये Skin Secrets की ये twenty four carats gold facial kit है। और ये तो मेरे मैं बड़ी पैकिंग लेके आई हूँ और आप वन टाइम के लिए जो आती है ना किट, आप वो ले सकते हो पर्सनल केयर के लिए अगर आप यूज़ कर रहे हो तो। बाकी आप ये बड़ी पैकिंग भी ले सकते हो। मैं अपने पार्लर के लिए ये लेके आई हूँ। सो, ये अगर इसकी मैं जो बात करूँ, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ, ये कोई विज्ञापन नहीं है, बस मुझे ये पर्सनली बहुत पसंद आई है। पार्लर में इसे यूज़ करती हूँ, इसका जो रिज़ल्ट है वो बहुत ही मस्त वाला है। और ये जो इसकी रेट की बात करूँ, यहाँ जो सारा रेट मेंशन किया हुआ बारह सौ पैंतालीस रुपये है। और ये जो है डेट मेंशन की हुई है जो एक्सपायरी है या मैन्युफैक्चर जो डेट है। बाकी यहाँ पे ना स्टेप बाय स्टेप ये सारा मेंशन किया हुआ है। तो सबको पता है फेशियल जो किट होती है वो कैसे यूज़ करनी होती है। बाकी step one, step two, step three, step four, step five, step six, तो यहाँ ये सब मेंशन किया हुआ है, तो आप यहाँ से भी देख सकते हो। बाकी तो जो फेशियल किट के बारे में है ना, मैंने पहले भी कई वीडियो अपनी जो अपने चैनल पे डाल रखी है, तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो फेशियल कैसे किया जाता है, स्टेप बाय स्टेप फेशियल कैसे करना होता है, तो वो भी मैंने डाल रखा है, है ना, तो देख सकते हो आप। तो इसको मैं खोल के दिखाती हूँ। तो ये ऐसे करके आएगा। इसमें डब्बी के ऊपर भी लिखा हुआ है, जैसे ये यहाँ पे ऐसे लिखा हुआ है, दिखाती हूँ मैं। आ, देखो ये स्टेप वन है क्लेंजर है, स्टेप टू है स्क्रब है, स्टेप थ्री है क्रीम है, स्टेप फोर है जेल है, और ये जो है पैक है स्टेप फाइव। ठीक है, तो सबसे पहले क्लेंजर करना होता है, दो मिनट क्लेंजर करना होता है, फिर स्क्रब होता है, दो से तीन मिनट स्क्रब करना होता है। जिसकी ज़्यादा की ज़्यादा डेड स्किन हो उसका एक मिनट ज़्यादा कर सकते हो। ठीक है, फिर उसके बाद आती है क्रीम की बारी, क्रीम दस से पंद्रह मिनट करनी होती है। फिर आती है जेल की, जेल की सात से आठ मिनट ये जेल की मसाज करनी होती है। फिर पैक की बारी आती है, पैक लगाने के बाद और ड्राई होने के बाद फिर इसको सिंपल पानी से रिमूव किया जाता है। और अगर मैं इसकी बात करूं, ये सीरम है, ये क्रीम में मिक्स करके आप इसे यूज़ कर सकते हो, आप फेशियल के बाद भी इसे यूज़ कर सकते हो। तो ऐसा कुछ इशू नहीं है कि आप पूरा फेशियल कंप्लीट करो तभी आपने इसको यूज़ करना है। आप इसको क्रीम में मिक्स करके भी कर सकते हो, आप इसको जेल में मिक्स करके भी कर सकते हो। तो जैसे भी आप कंफर्टेबल हो आप वैसे ही इसको यूज़ कर सकते हो। और अगर आप स्क्रब या क्लेंज़र यूज़ नहीं करना चाहते हो, आप नेचुरल चीज़ें हैं, जैसे मैं अपने जो पर्सनल उसके लिए ना क्लेंज़र मैं अपना खुद किचन से चीज़ें उठाती हूँ और उसका मैं यूज़ करती हूँ, हैं। और स्क्रब भी ऐसे ही मैं बनाती हूँ, तो ऐसे ही मैं यूज़ कर लेती हूँ। तो बहुत सारी रेमेडी मैंने अपने चैनल पे डाल रखी है, क्लेंजर की भी, क्लेंजर नेचुरल तरीके से क्लेंजर और अपनी किचन की चीज़ों से क्लेंजर कैसे बनाया जाता है, और स्क्रब के बारे में भी ऐसे ही कई सारी वीडियो अपलोड कर रखी है। पैक की भी ऐसे ही मैंने वीडियो अपलोड कर कर रखी है, सो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो, है ना। तो ये सारी चीज़ें इसमें मेंशन की हुई हैं और कुछ भी नहीं है, आप अपना है ना खुद भी अपनी केयर कर सकते हो। तो ये जो है गोल्ड को तो, गोल्ड का तो सबको ही पता है, गोल्ड की जो ज्वेलरी है या गोल्ड है वो सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो ऐसे ही ये किट है, किट का भी जो है गोल्ड किट का है तो बहुत मस्त ग्लो आता है, तो आप इसे कर सकते हो, है ना। और बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव स्किन है तो उसके लिए गोल्ड किट मुझे लगता है कि सही नहीं है, मेरे हिसाब से सही नहीं होती है। बाकी तो आप इसे कभी भी यूज़ कर सकते हो। और जो है सर्दियों में तो ये इसमें बहुत ही मस्त ग्लो आता है। आप फेशियल करो और थोड़ी सी स्टीम लो और देन कंप्लीट। और सारा कंप्लीट होने के बाद टोनर और मॉइस्चराइज़र ज़रूर से किया करो, तो उससे ना डबल बेनिफिट होता है। तो बाकी बहुत सारी जानकारी मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर रखी है, तो आप वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। तो होप कि आपको ये सारी चीज़ें जो मैं बताई है आपको आपके लिए यूज़फुल होगी। और अगर आप होता ना कई बार के मन में ये होता है कि भाई यार कौन सा फेशियल करवाए, मुझे तो समझ नहीं आता, मुझे तो क्या है कि जानकारी नहीं है, तो इसलिए मैं ये सारे प्रोडक्ट जो हैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, जो भी मैं पर्सनल यूज़ करती हूँ। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नए कंटेंट के साथ। तब तक क्या करना, खुश रहना, मस्त रहना, स्वस्थ रहना, सेफ रहना। Children take care, bye bye, love you all my YouTube family, love you, love you, love you, bye bye.